हेलो LIBRA LIBRA यानी तुला राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज हम आपके लिए ईयरली प्रिडिक्शन करेंगे, यानी 1 जनवरी 2023 से लेकर 31 दिसंबर 2023 के लिए सालाना रीडिंग करेंगे और इसमें देखेंगे कि आपका 2023 आने वाला साल कैसा रहने वाला है। तो ये एक जनरल रीडिंग है, जैसा कि आप जानते हैं, तो ये सब पर रेजोनेट नहीं हो सकती, लेकिन जिस पर जितनी रेजोनेट होती है आप उसे एक्सेप्ट कीजिए, बाकी अपने फ्रेंड्स के लिए, दोस्तों के लिए पास कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें, अपनी रीडिंग्स देख सकें। तो चलिए चलते हैं, यूनिवर्स से, भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आने वाला साल आपके लिए मंगलमय हो, कांतिमय हो, सुख समृद्धि और नेम और फेम सब कुछ आपके लिए लेकर आए। तो यूनिवर्स जी गाइड मी प्लीज़, 2023 आने वाला साल तुला यानी LIBRA राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। ये 23 सितंबर से लेकर 22 अक्टूबर के बीच जो लोग जन्मे हैं उनके लिए है और नाम से भी आप अपनी राशि देख सकते हैं। 23 सितंबर टू 22 अक्टूबर। तो चलिए देख लेते हैं यूनिवर्स जी इसमें क्या बता रहे हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और लास्ट हमारा कार्ड आता है गाइडेंस के लिए। तो चलिए चलते हैं जस्टिस जनवरी के लिए। तो जनवरी में आपको जस्टिस मिलने वाला है, न्याय मिलने वाला है। जैसा आपने अब तक कर्म किया है, जैसा आपने बोया है, वैसा फल आप पाने वाले हैं। जिसने जो जैसा कर्म किया है, अगर आपने बहुत अच्छा काम किया है तो आप अच्छा फल पा रहे हैं, जे अगर पाएंगे जनवरी में, और अगर आपने बुरे कर्म किए हैं तो इसका नतीजा आपको बुरा ही मिलेगा। भले ही कुछ समय के लिए आपको को अच्छा मिल जाए, लेकिन यूनिवर्स जी न्याय जरूर करते हैं। उस, उसका भुगतान आपको किसी टाइम भी करना पड़े, लेकिन ज़रूर करेंगे। और जिन्होंने अगर बुरे कर्म किए हैं तो अब भी आप अपना समय है आपके पास, अब अभी से अपने नए साल से अच्छी शुरुआत कीजिए, अच्छे कर्म कीजिए, ताकि आने वाला समय आपके लिए अच्छा हो, यूनिवर्स जी आपको माफ़ कर सकें और आपको अच्छी जगह मिल सके, अच्छी पोजीशन मिल सके। तो जनवरी का महीना आपका जस्टिस का महीना रहेगा, कर्मानुसार आपको फल मिलने वाला है। यूनिवर्स जी आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिलेंगी, आपका रिजल्ट आपके सामने होगा।
सेवन ऑफ कप्स, तो ये कंफ्यूज्ड, कंफ्यूजन का कार्ड है। तो आपके पास फरवरी में काफ़ी सोर्सेज होने वाले हैं, लेकिन आप कंफ्यूज्ड रहने वाले हैं, परेशान रहने वाले हैं। शायद आप सोच नहीं पाएंगे कि कौन सा काम करना है, कौन सा नहीं करना है, तो आपको तय करना पड़ेगा, सोचना समझना पड़ेगा इसमें से कौन सा करना है, कौन सा नहीं करना है। तो आपको, आप किसी काम को कर कर पछता रहे हैं, पछताने वाले हैं, दुखी होने वाले हैं। शायद आपको लग रहा है कि दुनिया में मैं अकेला हूँ, आप अलोनली महसूस करने वाले हैं। तो <clears throat> हो सकता है कि आपने फ्यूचर में कुछ ऐसा काम किया है जिसके लिए आप दुखी हो रहे हैं, लेकिन आपको पीछे मुड़ने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है। अगर आप पीछे मुड़कर देखेंगे तो दुनिया आपके साथ है, आपकी मदद करने के लिए लोग तैयार हैं। और आपको अपनी पह-, अगर आप कुछ करना चाहेंगे तो आपको एक डिसीज़न लेने की इसमें ज़रूरत है। आप अगर कोई ठहर कर, रुक कर, सोच समझ कर एक डिसीज़न लेंगे तो लोग आपकी मदद करेंगे और आप उस पर चल सकते हैं। भ्रम जाल से आपको कहने का मतलब है कि जो ये भ्रम जाल फैला हुआ है, आपको बहुत सारे सोर्सेज दिखाई दे रहे हैं, उनमें से आपको डिसीजन लेकर चलने की ज़रूरत है। एस ऑफ स्वॉर्ड्स, क्लियरिटी, दिल से ना सोचकर दिमाग से काम लेने, लेने वाले हैं आप मार्च के महीने में। अगर आप ऐसा करते हैं, दिल से ना सोचकर दिमाग से काम लेंगे, क्लियरिटी दिमाग से अगर आप काम लेते हैं, क्लियरिटी से आप काम लेते हैं, और जो बाधाएं, जो परेशानियां, जो, जो दुख तकलीफ़ें आपकी पास्ट में रही हैं या आगे आने वाली हैं, अगर आप उनको काट फेंकते हैं, उनको काट फेंकिए, उनको अपने पास मत फटकने दीजिए और क्लियरिटी से, दिमाग से सोच समझ कर एकदम साफ सुथरा करके आगे बढ़िए। अगर आप ऐसे क-, ऐसा करते हैं तो मार्च महीने में आपकी जीत पक्की है, निश्चित, निश्चित तौर पर आपको कोई सक्सेस मिल, मिलेगी और कोई नई अपॉर्चुनिटी आपका राह देख रही है। यूनिवर्स आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली है। कोई, कोई बिगनिंग, कोई ब्रांड बिगनिंग, नई शुरुआत आपकी हो सकती है मार्च महीने में। आपको मेहनत और एफर्ट लगाने की इसमें ज़रूरत है। ये अप्रैल, अप्रैल के लिए आया है। अप्रैल में आपको दिल से दिल की बात, मतलब आपको साफ स्पष्ट होने की ज़रूरत है। जो बात अभी आप स्पष्ट नहीं कर पाए हैं वो अप्रैल महीने में आप करने वाले हैं। हो सकता है कि कोई फॉरेन से आपके लिए कोई खुशखबरी आए या दूसरे स्टेट से खुशखबरी आए, किसी बिजनेस के लिए, किसी जॉब के लिए, किसी फाइनेंस के लिए या किसी रिश्ते के लिए या किसी जॉब के थ्रू या किसी बिजनेस के थ्रू आपका कोई रिश्ता आए, कोई किसी शादी के लिए कोई ना कोई गुड न्यूज़ आपको ज़रूर मिलने वाला है। कुछ ना कुछ अप्रैल महीने में खुशियाँ आपके पास आने वाली हैं। जो कोई आपका रुका हुआ काम था जो आप पूरा नहीं कर पा रहे थे, तो अप्रैल महीने में हो सकता है कि कुछ लोगों के को इसका मदद ज़रूर मिलेगी, आपके काम ज़रूर बनने वाले हैं। मई, क्वीन ऑफ कप्स, आप अपने ऊपर फोकस करेंगे, अपने उप, अपने हेल्थ का ध्यान देंगे, अपना अपना काम करेंगे, अपनी हेल्थ, अपना काम, अपना बिजनेस, अपनी प्रॉपर्टी, अपना अपनी धन दौलत, सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर फोकस और जो अपनी विजडम आप सब अपने ऊपर करने वाले हैं। अगर और बुद्धि बुद्धि से आप काम काम लेने वाले हैं। अगर आप और चुप्पी साधने वाले हैं, अगर आप बुद्धि से काम लेते हैं, चुप्पी साधते हैं, किसी बात को आई हुई विजडम को, आई हुई अपॉर्चुनिटी का अगर आप समय से पहले ढिंडोरा नहीं पीटते तो ये मई का महीना आपके लिए नई बिगनिंग, नई शुरुआत लेकर आ सकता है। सब कुछ आपका फ्रूटफुल हो सकता है। जो राज है उसको अपने तक रखिए, उसका ढिंडोरा मत पीटिए। तो जब तक काम आपका पूरा नहीं हो जाता उसको थोड़ा सा अपने तक ही सीमित रखने की इसमें ज़रूरत है आपको। <clears throat> क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, ये आ, आपके पास काफ़ी अपॉर्चुनिटी है, लोग आपको देखकर अट्रैक्ट हो सकते हैं और आप सजने संवरने में, काम करने में, हर तरह से लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट करने में कामयाब होते हैं, विश्वास करते हैं और किसी काम को लेकर भी लोग आपकी तारीफ करते हैं और आप ऐसा ही कुछ जून महीने में करने करने वाले हैं। और लेकिन आप को कुछ लोग लुभा सकते हैं, जो जो काम वो दिखाने वाले हैं, कुछ लोग कह सकते हैं कि ये काम आपके लिए बना है, आप इसको कर लीजिए, ये आपको काफ़ी प्रॉफिट देगा, लेकिन उसको आपको आने वाले लॉसेस, प्रॉफिट के साथ आने वाले लॉसेस को भी देखने की उसमें ज़रूरत है कि या फिर कह सकते हैं कि आप अपने हिसाब से ही सब कुछ करते हैं, आप दूसरों की आप लॉसेस की परवाह नहीं करते। जो लोग शेर शेर दिल वाले हैं वो बिल्लियों से कभी नहीं डरते। तो शेर दिल वाले को बिल्लियों से डरने की ज़रूरत नहीं होती। तो आप अपने हिसाब से सब कुछ करने वाले हैं, अपने हिसाब से दुनिया को चलाने वाले हैं। लोग आपको फॉलो करते हैं, आपको पसंद करते हैं, आपके हिसाब से आप उनको अट्रैक्ट अपनी तरफ खींचते हैं तो लोग आपकी सराहना भी करते हैं। कुछ लोग आपसे जलते भी हैं क्योंकि आप काफ़ी बन ठन कर संवर कर रहते हैं। तो इस तरह का आपका ये महीना रहने वाला है, जाने वाला है। आप मौज मस्ती करने वाले हैं, ठाट बाट से रहने वाले हैं, लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाले हैं, जलाने वाले हैं। आपका महीना फ्रूटफुल रहने वाला है। आप किसी की परवाह इसमें नहीं करने वाले हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये जुलाई के लिए है। The world. तो जुलाई महीने में कुछ आपके काम ऐसे हो सकते हैं जो पेंडिंग थे, तो पेंडिंग काम आपके पूरे हो सकते हैं। आपका ये गोल, ये सर्कल पूरा हो सकता है। तो आपके जो काम अभी अधूरे रह गए थे तो जुलाई महीने में वो पूरे होते नजर आएंगे, या जो काम अधूरे रह गए हैं उनको आपको पूरा करने के लिए मेहनत, एफर्ट करना पड़ सकता है। आप मेहनत करते रहिए, एफर्ट करते रहिए, कोशिश करते रहिए, तो जुलाई महीने में आपके धीरे धीरे करके वो रंग लाना शुरू करेंगे, आपके काम पूरे ज़रूर होंगे। तो ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, बिना कोई चालबाजी किए और सहजता के साथ अपने काम में लगिए, कोई चालबाजी नहीं होनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो धीरे धीरे करके आपका गोल, आपका एम पूरा हो जाएगा। एक चैप्टर यहाँ ख़त्म होकर नया चैप्टर आप शुरू कर सकते हैं, नया अध्याय शुरू कर सकते हैं, नया काम आप इसमें कोई ना कोई शुरू करने वाले हैं। अगस्त, फोर ऑफ वॉन्ड्स। तो ये फोर ऑफ वॉन्ड्स, ये अगस्त महीने में कोई ना कोई खुशखबरी, जो आपका अधूरा काम पूरा पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आपको खुशखबरी मिल सकती है। आप स्टेबिलिटी महसूस कर सकते हैं, स्टेबल हो सकते हैं, चीयरफुल हो सकता है। आप अपने परिवार के साथ, फैमिली के साथ गैदर ये चीयर्स कर सकते हैं, गेट टुगेदर कर सकते हैं, सेलिब्रेशन कर सकते हैं और नया घर बनना और बसना भी इसमें हो सकता है। कोई रिश्ता या कोई नई खुशखबरी आपको इसमें इस महीने में मिल सकती है। जो ये आप देख रहे हैं, ये जो फ्रूट्स दिखाई दे रहे हैं, तो ये रिजल्ट आपको मिलता नज़र आ, आएगा। अगस्त महीने में आपको काफ़ी सक्सेस, काफ़ी प्रोग्रेस मिल सकती है। जिस चीज़ का आपको लंबे समय से इंतज़ार था, जो काम आपका पेंडिंग था वो पूरा हो सकता है।
फ्रेंड्स मैं बार बार मैं महीने के नाम भूल जाती हूँ। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये सितंबर के लिए आया है। तो आपको जो अपॉर्चुनिटी मिलेगी वो आपको छोटी लगने वाली है, तो उसमें आप कंफ्यूज, परेशान, दिक्कत में रहने वाले हैं। आपको लगेगा कि मुझे वो ही काम चाहिए जो आप सोच रहे हैं, जो आपको चाहिए था वो काम शायद आपको अगस्त में नहीं मिलने वाला है और आप जो मिल रहा है उसमें कंफ्यूज रहने वाले हैं, क्योंकि आपको लगता है कि जो मुझे वही चाहिए जो मुझे पसंद है। लेकिन अगर आप आई हुई अपॉर्चुनिटी को मत गवाइए, उसको जो मिल रही है उसको ग्रैब कीजिए, उसको एक्सेप्ट कीजिए और उस पर काम करके देखिए। अगर आपको ठीक ना लगे तो उसको आप छोड़ सकते हैं, लेकिन आपके लिए आपको उसको उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है, उस पर अपने कन्फ्यूज़न, अपनी परेशानी, दिक्कत से बाहर निकलने की ज़रूरत है। अगर आप कंफ्यूज रहे, परेशान रहे, दिक्कत में रहे तो आप आई हुई अपॉर्चुनिटी को भी गंवा सकते हैं और आप अपने काम को से पछता सकते हैं। ये पेज ऑफ पेंटिकल्स ये <clears throat> अक्टूबर के लिए आया है। नई बिगनिंग, नई शुरुआत, ब्रांड न्यू बिगनिंग, एक फ्रेंडशिप के साथ, एक दोस्ती के साथ, एक नई एनर्जी के साथ, एक एक अगर बचपना छोड़कर एक नई दोस्ती के साथ, एक नई एनर्जी के साथ अगर आप किसी काम को शुरू करते हैं, चाहे वो बिजनेस है, चाहे वो जॉब है, चाहे कुछ भी है, अगर एक बार आप उसमें हाथ डालते हैं और शुरुआत करते हैं तो आगे जाकर फ्यूचर में जाकर ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। अभी आपको अक्टूबर महीने में एक अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है, भले ही वो जब आपको छोटी लगे, लेकिन आगे जाकर आपको अच्छी ये फ्यूचर में आपको काफ़ी सक्सेस, काफ़ी प्रोग्रेस, काफ़ी फ्रूट फ्रूटफुल होने वाली है। तो इसको एक्सेप्ट कीजिए और आप का जो अक्टूबर का महीना है कुछ ना कुछ आपके लिए ऑफर लेकर आ रहा है, अपॉर्चुनिटी लेकर आने वाला है। नवंबर नवंबर में आप पैसा इकट्ठा करने वाले हैं या पैसा जोड़ने वाले हैं। आपको लगने लगेगा कि जो मेरे पास है उसको सबको जमा कर लूँ, कभी ये ख़त्म ना हो जाए। तो लेकिन कुछ आपको कुछ चीज़ों को रिलीज़ इसमें करने की ज़रूरत है। आप एक्स्ट्रा इसमें कंट्रोल करते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जैसा कि इसमें दिखाया गया है सिर पर पैसा, आप छाती से सब कुछ चिपकाए बैठे हैं। आपको लग रहा है कि अनकंट्रोल्ड, आप आपने सब कुछ वश में कर रखा है, आप अपने वश में नहीं हैं। तो थोड़ा सा चीज़ों को चीज़ों को लूज़ कीजिए, इनको थोड़ा सा छोड़ दीजिए, क्योंकि इससे चाहे कोई रिश्ता है, चाहे पैसा है, चाहे धन दौलत है, अगर आप इसको ऐसे ही अपने से चिपकाए रखे रखे, रखा आपने, इनको लूज़ नहीं किया, चाहे वो पैसा है, धन दौलत है, कोई रिश्ता है, कोई घर है, कोई कुछ भी है, अगर एक्स्ट्रा कंट्रोल होता है तो उसमें पछताने के सिवाय कुछ नहीं मिलता, क्योंकि वो रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, वो पैसा ख़त्म हो जाता है, वो किसी काम का नहीं रहता, वो दूरियाँ बना लेता है। तो नवंबर महीने में ऐसा ही कुछ आप करने वाले हैं, तो उससे छुटकारा पाने के लिए आपको थोड़ा सा पैसे को या रिश्ते को ढील देने की ज़रूरत होने वाली है। दिसंबर, एस ऑफ वॉन्ड्स, एक एक्शन लेने की ज़रूरत है आपको इसमें। जो आपको काम नहीं मिल रहा था, जो आप काफ़ी दिनों से मेहनत एफर्ट लगा रहे थे, जिसमें सफलता नहीं मिल रही थी, तो वो सफलता आपको दिसंबर में काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, उसमें आप सक्सेस होने वाले हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको एक नई बिग, बिगनिंग इसमें करने की ज़रूरत है, एक्शन, समय रहते एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो समय रहते एक्शन लीजिए, एफर्ट लगाइए, मेहनत कीजिए, कोशिश कीजिए। आप दिसंबर में ऐसा कुछ करने वाले हैं और, और दिसंबर में ही आपको इसके रिजल्ट मिलने ज़रूर शुरू हो जाएंगे। आपके लिए ये काफ़ी लकी साबित होगा। यूनिवर्स जी आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली हैं। तो दिसंबर का महीना आपको काफ़ी मददगार साबित होगा, काफ़ी फ्रूटफुल होने वाला है, काफ़ी लकी होने वाला है। तो ओवरऑल ये साल आपके लिए काफ़ी अच्छा जाने वाला है। ये गाइडेंस के लिए देख सकते हैं, nine of, nine of cups, काफ़ी ये इमोशनल आप होने वाले हैं, काफ़ी मौज मस्ती करने वाले हैं, बच्चों के साथ, परिवार के साथ गेट टुगेदर कर सकते हैं, बच्चों के साथ जा सकते हैं। जिनके यहाँ बच्चा नहीं है उनके यहाँ बच्चा हो सकता है, जिनके यहाँ शादी नहीं हुई है, शादी के लायक हो गए हैं तो शादी कीजिए, चीयर्स कीजिए और डेट्स पर जाइए, घूमिए फिरिए, मौज मस्ती कीजिए, सारा सब कुछ कीजिए। इंद्रधनुष देखिए, खुश रहिए, बच्चों के साथ खेलिए, मौज मस्ती कीजिए और अपने अपने साल को हरा भरा खुश खुशियों से भरा हुआ बनाइए। तो आपका ये साल ऑल ओवर ओवरऑल काफ़ी अच्छा जाने वाला है। तो आज के लिए बस इतना ही LIBRA, फिर एक नई वीडियो के साथ और एक नई रीडिंग के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और हेल्प मिलती है। तब तक के लिए अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखिए। नमस्ते, thank you so much.